Good morning friends, और आज हम पढ़ने वाले हैं the diplopia charting. So diplopia charting हम करते हैं for the assessment of extraocular muscles कि उसमें पालसी है या नहीं है। अगर पालसी है तो विच कौन सी मसल्स में पालसी है। इसमें बेसिकली पेशेंट कंप्लेन करता है या तो उसको कोई कन्फ्यूज़न हो रही है किसी ऑब्जेक्ट को देखने में, या फिर उसको डबल विजन दिख रहा है, मत-, मतलब कोई ऑब्जेक्ट देख रहा है तो उसको डबल डबल ऑब्जेक्ट दिख रहा है। इसका प्रोसीजर में फर्स्ट पेशेंट इज़ कोऑपरेटिव, मतलब पेशेंट कोऑपरेटिव विद इंटेलिजेंट होना चाहिए, क्योंकि ये एक सब्जेक्टिव मेथड है, इसमें हम पेशेंट का रेस्पॉन्स बहुत ही कंपलसरी होता है। आर्मस्ट्रॉन्ग गॉगल्स, आर्मस्ट्रॉन्ग गॉगल्स क्या होता है, इसमें दो कलर्स होते हैं, एक तो रेड और एक ग्रीन। जो रेड कलर होता है वो हम राइट आई के सामने लगाते हैं और जो ग्रीन कलर होता है वो हम लेफ्ट आई के सामने लगाते हैं, ठीक है। और हम पेशेंट को एक कंफर्टेबली रूम में बिठा देते हैं जो सेमी डार्क होता है, ठीक है। और एक वाइट लीनियर लाइट डालते हैं फोर फीट की दूरी पे और पेशेंट से कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं। उस क्वेश्चंस में हम पूछते हैं कि उस लीनियर लाइट की पोजीशन क्या है, ब्राइटनेस क्या है और सेपरेशन कहाँ पे है। ब्राइटनेस सेपरेशन से मतलब है अब हम नाइन की नाइन कार्डिनल गेज में उस लाइट को लेके जाएंगे और पेशेंट से पूछेंगे किस गेज में सबसे ज़्यादा ग्रेटेस्ट सेपरेशन दिख रहा है और किस गेज में फ्यूज़न दिख रहा है, मतलब वो लाइट सिर्फ एक दिख रही है या फिर दो दिख रहे हैं, ठीक है। अगर लाइट दो दिख रहे हैं, फॉर एग्जांपल ये कंडीशन है, ये तो सिम-, सिंपल फ्यूज़न दिख रहा है, इसमें दो दिख रहे हैं, मतलब लेफ्ट आई के सामने ग्रीन दिख रहा है और राइट आई के सामने रेड दिख रहा है, तो ये दो हो गए, लेकिन ये अनक्रॉस्ड है, uncrossed diplopia. Uncrossed diplopia basically हमें ईजोट्रोपिया में देखने को मिलता है, ईजोट्रोपिया इसमें जस्ट उल्टा है, मतलब लेफ्ट के सामने रेड है और राइट के सामने ग्रीन है, तो इसको बोलेंगे हम क्रॉस्ड, क्रॉस्ड diplopia. और ये क्रॉस्ड diplopia हमें एक्सोट्रोपिया में देखने को मिलता है, एक्सोट्रोपिया में देखने के लिए मिलता है। एग्जाम्पल, अब एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं, दो एग्जाम्पल लेते हैं राइट आई के और दो एग्जाम्पल लेते हैं हम लेफ्ट आई के। सो राइट आई में पहली पालसी लेते हैं हम राइट सुपीरियर रेक्टस की पालसी। सो लेफ्ट में जो पोजीशन होगी वो प्राइमरी पोजीशन होगी, लेकिन राइट में पालसी है तो right superior rectus. Right superior rectus कहाँ पे प्रेजेंट होती है, यहाँ पे, ठीक है। सो आई किधर मूव कर जाएगी, नीचे की साइड, इधर, सिंपल। अब इधर देखिए, ये हमको एक्स, इस आई में एक्सो दिख रहा है, तो फर्स्ट एक्सोट्रोपिया, सेकंड एक्सोट्रोपिया में जैसे हमने बताया क्रॉस्ड होता है, क्रॉस्ड होता है, ठीक है। सो लेफ्ट आई में कोई भी diplopia नहीं है तो लेफ्ट आई के लिए हम ग्रीन ग्लासेस पहनते थे लेफ्ट आई में। सो ग्रीन मैंने सिंपल, कोई diplopia नहीं है, ग्रीन मैंने ठीक है ये सिंपल का सिंपल ड्रॉ कर दिया। लेकिन राइट आई में पालसी है और क्रॉस्ड है, मतलब राइट की जो फिगर बनेगी वो इधर की साइड बनेगी, लेकिन इस गेज में बाइनोकुलर, क्योंकि ये गेज नीचे प्रेजेंट है तो इसमें binocular vision प्रेजेंट रहेगा। ये हो गया binocular vision प्रेजेंट। सबसे ज़्यादा सेपरेशन कहाँ पे होगा? इस गेज में, ठीक है, क्योंकि अगर मैं इस फिगर को इस आई पे आके लगा दूँ तो सबसे ज़्यादा सेपरेशन यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। अब मैं बनाता हूँ ऐसे, सबसे ज़्यादा सेपरेशन यहाँ पे, फिर इस तरह, फिर सबसे कम। तो ये शो करती है हमारी राइट सुपीरियर रेक्टस पाल्सी। अब सेम समझते हैं राइट इंफीरियर ऑब्लिक के लिए। अब राइट इंफीरियर ऑब्लिक में पहले लेफ्ट के लिए हम सिंपल से बनाते हैं, प्राइमरी पोजीशन ये होगी, right right inferior oblique, right inferior oblique किधर होती है? यहाँ पर। तो आई हमारी किधर मूव कर जाएगी? नीचे की साइड, सिंपल। और ये ईजोट्रोपिया है, ईजोट्रोपिया, ईजोट्रोपिया के लिए हमने बताया था अनक्रॉस्ड होता है, ठीक है। अब लेफ्ट में कोई पालसी नहीं है, सो लेफ्ट के लिए हम ग्रीन ही ड्रॉ कर देंगे। राइट में पालसी लेकिन लेकिन अनक्रॉस्ड है, मतलब राइट में है तो राइट की साइड ही हम ड्रॉ करेंगे। और सबसे ज़्यादा किस गेज में है? इस गेज में, मतलब पालसी यहाँ पे प्रेजेंट होगी। इसको अगर मैं इसके ऊपर रख दूँ तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे प्रेजेंट होगी। तो ड्रॉ करते हैं, यहाँ पे सबसे ज़्यादा होगी, यहाँ पे थोड़ा कम, यहाँ पे थोड़ा कम, सिंपल। तो इसमें होगी राइट इंफीरियर ऑब्लिक का पालसी। अब समझते हैं लेफ्ट आई का। तो लेफ्ट सुपीरियर रेक्टस, राइट में कोई पालसी नहीं है तो राइट की पोजीशन इधर होगी। सुपीरियर रेक्टस, सुपीरियर रेक्टस किधर प्रेजेंट होती है? इधर। तो आई किधर मूव कर जाएगी? नीचे। अब मैं इस इस बॉक्स को अगर मैं यहाँ पे रख दूँ तो सबसे ज़्यादा पालसी किधर प्रेजेंट होगा? ये वाला, मतलब यहाँ पे, ठीक है। उससे पहले हम समझते हैं ये है एक्सो, एक्सोट्रोपिया। एक्सोट्रोपिया में क्या होता है? क्रॉस्ड, ठीक है। अब मैं इसको इसके ऊपर रख दूंगा तो सबसे ज़्यादा सेपरेशन कहाँ पे प्रेजेंट होगा? या इस पोजीशन में। सो, पहले मैं रेड के क्लिक कर दूँ क्योंकि रेड में कोई भी diplopia नहीं है, कोई भी स्क्विंट नहीं है, सॉरी, ठीक है। तो नीचे binocular vision प्रेजेंट होगा, सबसे ज़्यादा सेपरेशन नीचे इधर करें, सबसे ज़्यादा सेपरेशन यहाँ पे, तो इस कंडीशन को बोलेंगे हम लेफ्ट सुपीरियर रेक्टस पालसी। अब सेम इसमें समझते हैं लेफ्ट सुपीरियर ऑब्लिक, लेफ्ट में सुपीरियर ऑब्लिक की पालसी है तो राइट को तो प्राइमरी पोजीशन, सुपीरियर ऑब्लिक कहाँ पे होती है, यहाँ पे, तो आई किधर मूव कर जाएगी, इधर के साइड, ठीक है। अब अंदर है तो ईजोट्रोपिया, ईजोट्रोपिया में सिंपल क्या होता है हमारा अनक्रॉस्ड, ठीक है। उससे पहले हम राइट के लिए सारा पहले से ड्रॉ कर देते हैं। अब इसको हम इस पोजीशन पे रखेंगे तो binocular vision सबसे ज़्यादा ऊपर प्रेजेंट होगा, सेपरेशन यहाँ पे प्रेजेंट होगा, मतलब इस बॉक्स को मैं यहाँ पर रख दूँ तो सबसे ज़्यादा सेपरेशन इधर होगा, लेकिन अनक्रॉस है तो ग्रीन ग्रीन की साइड होगा, ग्रीन ग्रीन की साइड होगा, और सबसे ज़्यादा सेपरेशन यहाँ पे, उससे कम, उससे कम। तो इस तरीके से सबसे ज़्यादा कम, सबसे कम सेपरेशन यहाँ पे होगा और सबसे ज़्यादा सेपरेशन यहाँ पर होगा। तो इसको बोलेंगे हम left superior oblique palsy. Thank you.